सिंदे सेना और बीजेपी के भीच टक्राव विधान सभाशनाव सीट शेरिंग को लेकरि बावण कुले को करार जवाब क्या है आश मामला के बाद सिंदे सेना के सिफ अलार बावन कुले पर तूट पड़े उन्होंने जम कर बावन कुले की पर एड़ ली आखिर का बावन कुले को सफाई ही नहीं देनी पड़ी पलकि उस बयान से सम्मझत वीडियो को भी सोशल मीडिया से हटाना पड़ा मुकमंतरी एकरा सिंदे के समर तक विधायक संजे सिरसाट ने सला देत हुए कहा कि बेदर होगा कि बावन कुले उतना ही बोले जितना उन्होंने अधिकार है फिजूल के बयान बाजी से उन्हें बचना चाहिए वे हमारे ताले सीटे देंगे और हम मान भी जाएंगे बीजेपी अद्देश बावन कुले ने हमें क्या मूख समझ रखा है उन्होंने तल्क सब्दों में कहा कि ऐसे बयानों से ही गड़भंदर में दराने पैदा होनी शुरू होती है मामे ब्यगरता देख बीजेपी अद्देश बावन कुले ने इसके लिए मीडिया को जिम्मधार ठहराया है उन्होंने कहा कि इनके बयान को मीडिया ने गलत तरह से पीस किया है बयान का वीडियो आदा दूरा वारिल किया गया है हमने कहीं भी नहीं कहा कि सीट बटवारे का फॉर्मूला तैह हो चुका है या तो दिल्ली और महराष्ट के हमारे वरिष्ट नेता सिफसेना के साथ मिल्क बैट कर टै करेंगे आगामी लोगसबा विधान सबा चुनाओं के तैयारी बीजेपी ने जोर सोर से शुरू कर दी है बैटकों का दोर शुरू हो गया है पार्टी प्रवक्ताओं के एक बैठक में बावन कुले ने कहा था कि दुर्या 24 के विधान सबा चुनाओं में बीजेपी 240 सीटों पर चुनाओं लेड़नी की तैयारी में है बावन कुले ने मुखमंतरी एकना सिन्दे पर भी तंच कस्तियों कहा था कि उनके साथ 50 विधायक ही है इससे जाज़त सीट उन्हें नहीं नहीं चाहिए योगी उनके इस बयान ने तूल पकड़ लिया सिन्दे समर्थक विधायकों के आकरामक होने पर बावन कुले के बयान वारा वीडियो ट्वीटर और अनिशोशल मीडिया प्रेटफॉर्म से हटा दिया गया बावन कुले का कहना है कि इस समय बीजेपी की 105 विधायक है 7-8 निर्दली विधायकों का भी समर्थन है इसके अलावा 60 ऐसी विधानसभा सीटें हैं जहां बीजेपी का भी जीती रही है तो कभी हारती रही है बीजेपी के पास 43 परतिशत वोड है पार्टी को वोड परतिशत को बढ़ा कर एक 50 परतिशत तक ले जाना है बावन कुले का बयान वारेल होते ही विरोधी दलों ने भी इसकी खबर ली कॉंगर्स प्रदेश अध्यक शनाना परोले ने कहा कि बीजेपी के पेट में जो बात थी वे सामने आ गई है हमारी एकना सिंदों को सला है कि वे बीजेपी से सावधान रहें आने वाले समय में बीजेपी उनके साथ क्या करेगी इसका अंदाजा सहज ही लगाया जा सकता है एंसीपी के प्रदेश अध्यक जैन पारिल ने कहा कि आगामी चुनाव सिंदे को बीजेपी के चुनाव चिन पर ही लड़ेगी सिंदे की सिफसेना का नाम और निशान बाकी नहीं रहेगा इसमें कोई संका का कार नहीं है बीजेपी का या ओपन सिक्रेट है कि वे छोटी पार्टियों को दिरे दिरे खत्म करने के मिशन पर लगी है